तो फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube channel gujju computervalo में, जहाँ पे हम डिस्कशन कर रहे हैं python ट्यूटोरियल्स के बारे में। तो अभी तक हमने ट्यूटोरियल 29 यानी कि कौन सा है इनहेरिटेंस तक हमने कंप्लीट कर दिया है। तो आज का जो ट्यूटोरियल है वो है ट्यूटोरियल नंबर 13 जो कि है super function के बारे में। तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ कि super function का काम क्या है। यहाँ पे मैंने लिखा है मोस्ट टाइम पे एग्जाम्पल है, ये मैं आपको कोडिंग करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो और इस जो notes है उसका तो ज़्यादा काम नहीं है, क्योंकि हमें इसमें सिर्फ कोडिंग करके ही सीखना है कि super function क्या है। फिर भी मैंने notes बना रखी है, तो आप उसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दे रखी है वहाँ से आप उसे एक्सेस कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं tutorial number 30 super function.
Subscribe कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो अभी मैं यहाँ पे एक न्यू python 3 का नोटबुक क्रिएट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये आप सबको पता ही है कैसे करना है, क्यों करना है। यहाँ पे रीनेम उसको कर देता हूँ super function से, ठीक है, ताकि हमें पता चल सके। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया super function. अभी चलिए सबसे पहले मैं आपको क्या करके दिखाता हूँ, तो कि सबसे पहले मैं क्लास बनाता हूँ ए के नाम से, ठीक है। हम यहाँ पे ए बी ऐसा ही नाम रखेंगे जिससे पढ़ने में आसानी हो, ठीक है। हमें यहाँ पे super function का कॉन्सेप्ट समझना है। ये क्लास इनहेरिटेंस क्या है वो तो सब कॉन्सेप्ट मैंने आगे बता दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो पहले वो देख लीजिए, क्योंकि उसके बाद ही आपको यही सब समझ में आने वाला है। तो ठीक है, मैंने एक क्लास ए नाम का क्लास डिक्लेयर किया है, उसमें मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ क्लास वेर वन से। क्या नाम रखता हूँ, क्लास वेरिएबल वन। उसमें मान लो मैंने कोई भी वैल्यू दे दी, जैसे कि मैंने दे दिया I am a class variable, ठीक है, ऐसा मान लो इन क्लास ए, ठीक है। मैंने क्लास वेरिएबल वन के अंदर ऐसा लग दिया, क्या लग दिया कि I am a class variable in class A. फिर मैंने init मेथड को यहाँ पे कॉल कर दिया, तो वो क्यों करते हैं वो आप सबको पता ही है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे init मेथड या फिर कंस्ट्रक्टर भी आप कंस्ट्रक्टर भी आप उसको बोल सकते हैं। मेथड और कंस्ट्रक्टर में क्या चेंज है, क्या डिफरेंस है, मैं वो आपको वीडियो के लास्ट में दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो अभी इसको मेथड भी बोल आप बोल सकते हो और कंस्ट्रक्टर भी बोल सकते हैं। तो यहाँ init के अंदर मैं क्या करता हूँ, तो कि init के अंदर मान लो मैंने एक वेरिएबल लिख दिया वेर वन नाम से, कौन से नाम से, वेर वन। उसमें भी मान लो मैं कुछ दे देता हूँ, जैसे कि I am inside क्लास ए मेथड, ठीक है। क्या मैंने दे दिया, I am inside class A method, मैं क्लास ए के मेथड के अंदर हूँ, ताकि हमें आउटपुट मिले तो हमें पता चल सके कि कौन सा आउटपुट मिला है, ठीक है, आसानी रहे। तो ऐसा कर दिया। अभी मैं क्या करता हूँ तो कि अभी मान लो मैं एक और एक क्लास क्लास बी बनाता हूँ, लेकिन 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 क्लास बी को मैं क्लास ए से इनहेरिट करूँगा। इनहेरिटेंस का वीडियो हमने लास्ट में देखा है, ठीक है, वो नहीं देखा तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आने वाला है, तो पहले वो देख लीजिए। तो यहाँ पे मैंने क्लास बी को क्लास ए से इनहेरिट कर दिया और उसके अंदर मान लो मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ क्लास वेर टू नाम से, उसमें क्लास वेर वन लिया था ना, क्लास वेर टू नाम से, और उसमें दे देता हूँ I am in class B, ठीक है, इतना दे दिया, I am in class B. अभी मैं क्या करता हूँ, इस दोनों का ऑब्जेक्ट या फिर कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर देता हूँ। A equal to class A का मैंने कर दिया ऑब्जेक्ट और बी के नाम से क्लास बी का मैंने कर दिया, ताकि हमें जब भी क्लास हो ए और बी का कोई भी एलिमेंट एक्सेस करना है तो हम स्मॉल ए और स्मॉल बी की मदद से कर सकते हैं। कैसे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट बी के थ्रू हमें करना है, मान लो बी क्लास वेर टू। अभी इसको मैं रन करता हूँ तो क्या आया, I am in class B. क्यों? क्योंकि बी के थ्रू यानी कि वो बी क्लास का जो ऑब्जेक्ट है स्मॉल बी, उसने क्या क्रिएट किया, क्लास वेयर टू, तो वो यहाँ पे जाएगा और ये I am class B print कर देगा। लेकिन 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 मान लो मैंने यहाँ पे लिखा क्लास ए, तो class A sorry class A नहीं क्लास वेयर ए, तो क्लास वेरिएबल वन तो क्लास ए के अंदर है, लेकिन हमने तो यहाँ पे बी का यूज किया है, तो बी जो है वो तो क्लास बी का ऑब्जेक्ट है, फिर भी ये रन होगा और देगा I am a class A variable in class A. क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे जो बी है उसको ए से इनहेरिट किया है। मान लो मैं यहाँ से इनहेरिट नहीं करता हूँ तो फिर वो हमको एरर देगा, ठीक है, कि B has no attribute class variable one, यानी कि बी के पास कोई क्लास वेरिएबल वन है ही नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पे क्लास ए को इनहेरिट किया है। अभी वो हमें क्या दे रहा है, क्लास वेरिएबल वन ये दे रहा है, I am a class variable in class A. अभी मैं क्या करता हूँ आप देखो, तो मान लो अभी मैं ये जो हमारी डी एफ init वाली मेथड है उसमें ये same variable class variable one यहाँ पे डिक्लेयर करता हूँ, तो वो सेल्फ के थ्रू करना पड़ेगा क्लास वेर वन, और उसमें कुछ मैं अलग दे देता हूँ। इसमें हमने क्या दिया था, I am a class variable in class A दिया था ना, तो मान लो मैं इसमें दे देता हूँ कुछ कि इंस्टेंस इन क्लास ए, यानी कि जो क्लास ए है उसका इंस्टेंस वेरिएबल, हम जो मेथड के अंदर वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं उसको कौन से मेथड वेरिएबल बोलते हैं, इंस्टेंस। अभी मान लो मैं इसको रन करता हूँ तो हमारा आउटपुट क्या है, इंस्टेंस इन क्लास ए।
हमने आउटपुट में क्या मांगा था कि क्लास वेरिएबल वन, तो क्लास वेरिएबल वन तो एक यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, लेकिन प्रिंट कौन सा हुआ, तो कि जो इंस्टेंस वाला था वो प्रिंट हुआ। तो आपको याद रखना है ये जो कॉन्सेप्ट है वो है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming का। तो आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है कि object oriented programming में अगर सेम नाम के दो वेरिएबल है तो जो इंस्टेंस वेरिएबल है वो प्रिंट होगा और वो इंस्टेंस है वो बाकी सबको ओवरराइट कर देगा। इंस्टेंस कौन को किन को बोलते हैं, जो कि जो मेथड के अंदर दिया हुआ है वो हम उसको क्या बोलते हैं, इंस्टेंस। ठीक है, अभी मान लो मैं क्या करता हूँ, तो कि मान लो हमने यहाँ पे क्लास बी के अंदर वेरिएबल टू था ना, उसका भी नाम मान लो मैंने उसके जैसा कर दिया क्लास वेरिएबल वन। तो अभी हम देखते हैं कि अभी हमें आउटपुट में क्या मिलता है। तो मैं रन करता हूँ तो फिर भी हमें आउटपुट में यही मिला, इंस्टेंस इन क्लास है, इंस्टेंस इन क्लास है, यानी कि ये वेरिएबल है क्लास वेरिएबल वन इंस्टेंस वाला, वो सबको ओवरराइट कर रहा है। किन किन को, एक तो ये क्लास ए वाले वेरिएबल को और क्लास बी वाले वेरिएबल को, तीनों सेम ही वेरिएबल है, क्लास वेरिएबल वन ए ही नाम है तीनों का, लेकिन प्रिंट कौन सा हो रहा है, ये जो इंस्टेंस वाला है वो प्रिंट हो रहा है। तो आपको याद रखना है कि जो इंस्टेंस वाला है वो सबको ओवरराइट कर देता है ओ पी यानी कि object oriented programming के कॉन्सेप्ट में। ठीक है, अभी और कुछ ट्राई करते हैं, जैस, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। ठीक है, और हमारा क्लास में क्लास में कुछ नहीं है तो हमें क्या लिखना होता है, पास। वो तो आपको पता है, आपको कोई भी फील्ड है वो ब्लैंक छोड़ना है तो आपको अभी पास लिख देना है। अभी मान लो मैंने वेरिएबल वन ही आउटपुट में मांगा है तो वो क्या आउटपुट दे रहा है, तो कि वह तो, तो फिर यही आउटपुट देने वाला है, कौन सा, तो कि जो इंस्टेंस वाला वेरिएबल है वही आउटपुट में देने वाला है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि सबसे पहले जो इंस्टेंस है वही आउटपुट में आएगा और सबको क्या कर देगा, तो कि वो सबको कर देगा ओवरराइट। अभी मान लो इसको भी मैं ओवरराइट कर देता हूँ, ये वेरिएबल वन को, सॉरी ओवरराइट नहीं, कमेंट में डाल देता हूँ, तो फिर ये क्या आउटपुट देगा, तो क्या, अब तो हमारे पास एक ही वेरिएबल है ना, कौन सा, तो कि ये वाला, बाकी दोनों तो कमेंट में है, तो, तो वो ऑब्वियसली यही आउटपुट देने वाला है। लेकिन अभी इसको भी मैं कमेंट इन यानी कमेंट आउट से बाहर निकल दूँ, अभी वो क्या देगा, तो क्या अभी वो देगा I am in class B. आप कॉन्सेप्ट समझिए, इधर उधर ध्यान मत रखिए, पास वाला मैं निकाल देता हूँ। कॉन्सेप्ट समझिए, कॉन्सेप्ट क्या है कि हमने यहाँ पे डिक्लेयर किया B dot class variable one, तो वो क्या करेगा, बी के अंदर जाएगा, बी के अंदर चेक करेगा कि क्लास वेरिएबल वन है, हाँ वेरिएबल क्लास वन है ना, लेकिन वो देखेगा कितने क्लास वेरिएबल वन है। तो यहाँ पे अभी हमारे पास दो ही है, एक तो ए के अंदर, एक तो बी के अंदर। तो पहले वो बी वाला प्रिंट करेगा। मान लो यहाँ पे फिर से तीन होते और इसको मैं रन करवाता हूँ तो क्या होने वाला है? तो तो वो इंस्टेंस वाला वेरिएबल ही प्रिंट करेगा। अभी मैं आपको बताता हूँ क्यों करेगा, ठीक है, आगे आपको समझ में आने वाला है धीरे धीरे। अभी मैं क्या करता हूँ कि ये जो पूरा हमारी डीईएफ वाली मेथड था, कंस्ट्रक्टर था, वो पूरे का पूरा ओवरराइट कर देता हूँ यहाँ पे बी के अंदर, ठीक है। और यहाँ पे एक की जगह मैं लिख देता हूँ क्लास बी मेथड और यहाँ पे लिख देता हूँ इंस्टेंस इन क्लास बी। अभी मैं इसको रन करता हूँ, अभी देखते हैं क्या होता है। अभी मैं इसको रन करता हूँ तो आउटपुट बदला बदला, चेंज हुआ, क्या हुआ? इंस्टेंस इन क्लास बी, यानी कि अब क्लास वेरिएबल वन ये प्रिंट हो रहा है। हमारे पास अभी टोटल कितने क्लास वेरिएबल वन है? एक, दो, तीन और चार है, ठीक है। लेकिन प्रिंट कौन सा हो रहा है? तो कि ये वाला बी वाला हो रहा है। क्यों? क्योंकि अभी वो इंस्टेंस वेरिएबल बन बन गया है। और एक बात मैं आपको बता दूं, जैसे कि मान लो इसको मैं कर देता हूँ कमेंट आउट, ठीक है। अभी मैं इसको रन करता हूँ तो क्या आया? I am in class B, यानी कि अब तो ये आया, लेकिन आना चाहिए तो ये, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि इंस्टेंस वाला जो है वो सबको ओवरराइट कर देता है, लेकिन यहाँ पे तो इसको ओवरराइट नहीं किया। क्यों ऐसा आया वो समझने वाली बात। क्यों? क्योंकि जब भी हम ये क्लास बी के अंदर हमने यहाँ पे लिखा डी ई एफ init, यानी कि जो ये क्लास ए की init मेथड थी ना, उसको क्लास बी की init मेथड ने ओवरराइट कर दिया। उसका मतलब ये है कि अभी क्लास ए की init मेथड हो या ना हो उसका कोई वजूद ही नहीं है। अभी हमें सिर्फ क्या देखना है, ओवरराइट हो गया, इसका मतलब क्या कि अभी क्लास बी है उसके उसके पास क्लास ए की init मेथड है ऐसा उसको मालूम ही नहीं है, ओवरराइट कर दिया है, ठीक है। यानी कि अभी वो क्या देखेगा कि अभी ये वाली मेथड है ही नहीं, ठीक है। तो अगर वो मेथड नहीं होगी तो, तो फिर हमारे पास क्लास वेरिएबल वन एक ए और एक ए ए वाला दो ही बचे, तो तो ऑब्वियसली यही प्रिंट होने वाला है ना, I am in class B, इसीलिए यहाँ पे I am in class B हुआ है, ठीक है। अभी मान लो इसको मैं कमेंट आउट कर देता तो अभी क्या प्रिंट होता, तो कि तो फिर प्रिंट होता इंस्टेंस इन क्लास है। क्यों? क्योंकि इसको कमेंट आउट कर दिया, उसका मतलब क्या कि init मेथड ने अभी ओवरराइट नहीं किया है, यानी कि अभी जो ये वाली init मेथड है क्लास ए वाली, वही पिक्चर में अभी है, तो तो वो इंस्टेंस होने वाला है। लेकिन जब भी मैं इसको ओवरराइट कर दूंगा, यहाँ से कमेंट में से निकाल दूंगा, तो फिर क्या आउटपुट में आने वाला है, I am in class B. क्यों? आप कॉन्सेप्ट समझिए, क्योंकि अभी ये क्लास ए की init मेथड है वो क्लास बी की init मेथड से ओवरराइट हो चुकी है, यानी कि इस init मेथड का वजूद ही नहीं है, ठीक है। अभी मान लो हम उसे एक यहाँ पे एक और मैं वेरिएबल डिक्लेयर कर देता हूँ, जैसे कि सेल्फ डॉट, मान लो मैंने एस पी नाम से एक वेरिएबल लिया और उसमें लिख दिया I am special edition, ठीक है। लेकिन अभी मैं इसको रन करूंगा अभी मैं मान लो यहाँ पे वो एसपी को रन करने की कोशिश करता हूँ, बी डॉट एस पी, ठीक है। तो क्या देगा, एरर देगा। क्यों, क्या एरर क्या रही है कि B object is no attribute S P, यानी कि बी में कोई एस पी है ही नहीं, लेकिन हमारे पास तो एस पी है, लेकिन वो क्यों बोल रहा है कि एस पी नहीं है, क्यों? क्योंकि जब भी हम यहाँ पे init मेथड डिक्लेयर करते हैं तब भी तभी ये जो init वाली मेथड है उसका वजूद मिट जाता है, समझे आप। और ये जो init मेथड है वो उसको ओवरराइट कर देती है, यानी कि इसको हमें अभी लेना ही नहीं है, हमारे पास पास सिर्फ यही है, ठीक है। अभी मान लो मैंने इसमें ऐसा लिखा हुआ था कि ये जो है उसको मैं कॉपी करके यहाँ डाल देता तो तो वो फिर प्रिंट होता ही, ठीक है। आया है मैं स्पेशल एडिशन, तो वो प्रिंट होगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा है आ रहा है धीमे धीमे कि जो init वाली मेथड ओवरराइट कर देगी तो जो पेरेंट क्लास की जो init वाली मेथड थी उसका कोई वजूद रहने वाला है ही नहीं। लेकिन अभी मान लो हमें ऐसा कुछ करना है कि जो ये हमारी init वाली मेथड है वो ओवरराइट भी करे, और अगर हमें ये जो init वाली मेथड है उसका हमें इस्तेमाल करना हो तो ये हम ये भी कर सके, यानी हम दोनों init वाली मेथड का यूज़ करना चाहते हैं तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो उसका एक कॉन्सेप्ट है super function. क्या उसका कॉन्सेप्ट है? super function. कैसे? तो अभी आपको क्या करना है, ये जो सेल्फ, ये जो है बी क्लास जिससे हमने ए ओ ए को हमने क्या किया है इनहेरिट, उसमें हमने जो init मेथड है उसमें हमें क्या करना है कि लिख देना है super, फिर पेरेंथेसिस और बाहर निकल के डॉट कौन सी, तो कि init वाली और अंडरस्कोर अंडरस्कोर ब्रैकेट, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ देखो, अभी मैं मान लो यहाँ पे सब कुछ प्रिंट करवा देता हूँ, क्लास वेर वन भी प्रिंट करवाना है, comma B dot S P भी हमें चाहिए, comma B dot var one भी हमें चाहिए। अभी मैं इसको रन करता हूँ तो देखिए क्या आउटपुट आया। तो कि पहले तो आएगा B dot class var one, तो अभी वो कैसे होगा, तो कि हमारे पास दो क्लास वेर वन है, मतलब है तो टोटल चार, एक दो तीन, इसको भी कमेंट से बाहर निकल देता हूँ, ठीक है। अभी हमारे पास टोटल चार क्लास वेर वन है, एक दो तीन चार, और हमने यहाँ पे लिखा क्लास वेर वन हमें चाहिए। तो एक बात तो हमें पक्का मालूम है कि वो या तो ये इंस्टेंस वाला होगा या तो फिर ये वाला होगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों इंस्टेंस वाले क्लास वेरिएबल वन है। जब तक इंस्टेंस वाले वेरिएबल हमारे पास है तब तक ये वेरिएबल क्लास वेर वन और ये क्लास वेर वन आउटपुट में नहीं आ सकते, ठीक है। लेकिन अभी इस दोनों में से कौन सा होगा, इसका आधार किन पे है, तो इसका आधार है हमने super function कहाँ पे डिक्लेयर किया है उस पे है। कैसे, तो मैं आपको बताता हूँ। क्लास वेर वन हमें चाहिए तो वो पहले कौन सा, ये जाएगा super में, यहाँ से super में, तो super में क्लास वेरिएबल वन है, हाँ, तो वो मान लो पहले उसमें स्टोर हुआ इंस्टेंस इन क्लास ए, ठीक है।
तो वो यहाँ पे हमें प्रिंट आउट में मिल रहा है इंस्टेंस इन क्लास है। अभी क्या आया कि बी डॉट एस पी तो एस पी क्या है? एस पी तो एक ही है तो उसका तो कोई हमें करना नहीं होगा क्योंकि वो तो एस पी एक ही है तो वो तो यही होने वाला है print I am special edition. फिर क्या है? तो कि फिर है वेरिएबल वन तो वेरिएबल वन कौन सा होने वाला है? तो कि हमारे पास वेरिएबल वन कितने हैं? पहले तो हम वो देख लेते हैं। एक तो ये वाला है वेरिएबल वन हमारे पास, और दूसरा वेरिएबल है ये सेल्फ डॉट वेरिएबल वन, ठीक है। अभी मैं इसको ले लेता हूँ सही से, आ गया इसके नीचे। अभी मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैं क्या बता रहा था आपको कि इसमें आउटपुट क्या आने वाला है, तो कि क्लास वेरिएबल हमारे पास दो है, एक तो ये और एक तो ये। तो super पहले कॉल होगा, सबसे पहले super कॉल होगा। तो super मतलब क्या, super यहाँ पे चला जाएगा, super जो पेरेंट क्लास की init मेथड है वहाँ पे चला जाएगा। super का मतलब ही वही है पेरेंट क्लास। तो यहाँ पे देखेगा क्लास वेरिएबल वन है, हाँ है, तो वो प्रिंट कर देगा। लेकिन super के बाद ये यहाँ पे भी है ना क्लास वेरिएबल वन, तो वो ओवरराइट कर देगा ये क्लास वेरिएबल वन से। तो फाइनली हमें मिलने वाला है इंस्टेंस इन क्लास बी। फिर एस पी तो एक है तो वो प्रिंट हो गया। अभी वेरिएबल वन भी हमारे पास दो है, एक तो यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। लेकिन होगा कौन सा प्रिंट, तो कि super में तो यही स्टोर हुआ है वेरिएबल वन, लेकिन उसके बाद ये दोनों सेंटेंस है ना, तो ये भी इंस्टेंस सेंटेंस है, तो यहाँ पे प्रिंट कौन सा होगा ये। अभी सेम एज मान लो मैंने यहाँ पे super निकाल दिया कंट्रोल एक्स से और इस दोनों के नीचे लिख दिया, तो देखना अभी आउटपुट कैसे चेंज होता है, ठीक है। अभी मैं इसको रन करता हूँ तो क्या हुआ, यहाँ पे देखो ए वाला हो गया, ए वाला, यानी कि अभी मतलब जब भी हमें क्लास वेरिएबल वन चाहिए तो क्या होगा, पहले ये दोनों सेंटेंस प्रिंट होंगे, प्रिंट नहीं मतलब स्टोर होंगे, फिर super आएगा। तो यहाँ से super कहाँ जाए जाने वाला है, यहाँ से यहाँ पेरेंट क्लास की init मेथड में। अभी उसमें देखेगा क्लास वेरिएबल वन है, हाँ है, तो वो प्रिंट कर देगा। एसपी तो एक ही है तो वो भी प्रिंट होगा। अभी फिर वेरिएबल वन तो super लास्ट में है ना, तो देखेगा कि जो पेरेंट है उसकी init में वेरिएबल वन है, हाँ है, तो वही प्रिंट कर देगा I am in inside class A method, ठीक है। यानी कि हमें वो भी ध्यान रखना है कि super पहले है या लास्ट में है, ठीक है। अगर आपने ये वीडियो फोकस करके नहीं देखा है, कुछ समझ में नहीं आया है, तो डाउट पूछ सकते हैं, और वीडियो एक बार और से फोकस करके देख लीजिए देख लीजिए और साथ में कोडिंग भी करते रहिए ताकि आपको पता चल सके कि ये चीज़ है क्या super function की, ठीक है। और notes पे मैंने आपको दे दिए जहाँ से आप कोड लिख सकते हो, या तो फिर वीडियो में देख के भी आप कोडिंग कर सकते हो। तो बस दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियोस देखते रहिए, शेयर करते रहिए अपने फ्रेंड्स को, और बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.